Mutters का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Mutters का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो मटर का प्लूरल यानी कि बहुवचन होता है Mutters, यानी कि एक से ज़्यादा मटर को हम Mutters कहते हैं। और मटर का अर्थ होता है अस्पष्ट बोलने वाला मनुष्य, बड़बड़ाहट, फुसफुसाहट, गुरगुराहट या शिकायत। तो एक से ज़्यादा अस्पष्ट बोलने वाले मनुष्यों को बड़बड़ाहटों या इसी तरीके से गुरगुराहटों या शिकायतों को हम Mutters कहते हैं। इसके अलावा इसका वर्ब के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो वर्ब के रूप में मटर का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग इसके साथ एस लगाते हैं, जिससे Mutters बनता है। और Mutters का अर्थ होता है कि मटर करता है या करती है। और मटर करने का अर्थ होता है धीरे धीरे बोलना, बड़बड़ाना, अस्पष्ट बोलना, धीरे से कहना, गुर्राना या बुदबुदाना। तो Mutters का मतलब हुआ कि धीरे धीरे बोलता है या बोलती है, बड़बड़ाता है या बड़बड़ाती है, अस्पष्ट बोलता है या बोलती है, धीरे से कहता है या कहती है, या गुर्राता है या गुर्राती है, या बुदबुदाता है या बुदबुदाती है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।